Where's respiratory? But we need respiratory, yeah. But he needs to bring a PEEP valve.
ये न्यूयॉर्क के ब्रुकलिन में एक आईसीयू का नज़ारा है। बीबीसी के पार्टनर नेटवर्क सीबीएस को अंदर जाने की इजाज़त मिली है। यहाँ ज़िंदगी और मौत के बीच जंग चल रही है।
This gentleman
इस मरीज को स्वास्थ्य संबंधी कोई खास परेशानी नहीं थी, लेकिन वायरस की वजह से ये एकदम सांस नहीं ले पा रहे हैं और किडनी भी खराब हो गई है।
from the virus.
हालाँकि प्रशासन का कहना है कि निजी सुरक्षा उपकरणों की कोई कमी नहीं, लेकिन सच्चाई कुछ और ही है।
मैं आपके जैसा मास्क चाहती हूँ। हम सब ऐसा ही मास्क और आपके जैसे ही सफ़ेद कपड़े चाहते हैं। लेकिन देखिए मैंने क्या पहना है।
ये क्या है? ये तो कचरे वाले बैग जैसा है।
हाँ, ये कचरे वाला बैग ही है।
इस मरीज़ की सांस लेने वाली ट्यूब बदले जाने की ज़रूरत है। और देखिए, एक मरीज़ को ज़िंदा रखने के लिए कितने ज़्यादा उपकरणों की ज़रूरत होती है। आईसीयू के डॉक्टर काम चलाने के लिए इसकी गॉगल्स पहन रहे हैं, पर अमेरिका को शायद और भी बुरे दिन देखने हैं।
हम सब अमरीकियों के लिए ये हफ्ता बेहद मुश्किल और दुखद होने वाला है। ये हमारे लिए पर्ल हार्बर और 9/11 जैसा समय है और ये एक जगह नहीं रहने वाला। पूरा अमरीका इससे प्रभावित होगा।
इस बीच न्यूयॉर्क मृतकों की बढ़ती संख्या से जूझ रहा है। रेफ्रिजरेटेड लॉरियाँ मुर्दा घरों में तब्दील हो गई हैं और वरिष्ठ स्वास्थ्य अधिकारियों ने चेतावनी दी है कि सार्वजनिक पार्कों में भी मृतकों का अंतिम संस्कार करना पड़ सकता है।